अंगदान को महादान कहा जाता है। देश में अंगदान करने वालों की संख्या में तेजी से इजाफा हो रहा है। पिछले सात सालों में ही इसमें 50 प्रतिशत से ज्यादा की बढ़ोतरी हुई है। हाल ही में लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी ने उन्हें अपनी एक किडनी डोनेट की है। इसके बाद organ donation को लेकर चर्चाएँ जोरों पर है। आज हम बात इसी पर करेंगे। नमस्कार, India News देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। अगर अंगदान के आंकड़ों पर नजर डालें तो इसमें महिलाएँ पुरुषों के मुकाबले काफी आगे हैं। organ इंडिया की तरफ से एक आंकड़ा जारी हुआ है। जारी इस आंकड़े के मुताबिक अंगदान को लेकर भारत में लोग आगे आ रहे हैं, लेकिन organ transplant भी इसमें पीछे नहीं है। एक उदाहरण से देखें तो साल 2014 में भारत में 6,916 organ transplant हुए, वहीं 2021 में इसकी संख्या बारह हो गई, यानी कि इसमें सात प्रतिशत के आसपास लगभग बढ़ोतरी देखी गई। organ transplant में किडनी, लिवर, हार्ट, फेफड़े, अग्नाशय और स्मॉल इंटेस्टाइन शामिल है। वहीं 2014 में अंगदान करने वालों की संख्या 1030 थी, जो पिछले साल 1619 पहुँच गई थी, यानी कि इसमें करीब सत्तावन परसेंट की बढ़ोतरी की गई है। भले ही organ donation और organ transplant की संख्या बढ़ रही है, लेकिन आज भी इसकी डिमांड और सप्लाई में बड़ा अंतर देखने को मिल रहा है। एक मीडिया हाउस से बात करते हुए organ इंडिया के चेयरपर्सन अनिका पराशर ने इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि भारत जैसे देश में आज के वक्त भी अंगदान को लेकर जानकारी का अभाव, हिचकिचाहट और अंधविश्वास हावी है। कई केस तो ऐसे भी आए हैं जब कोई शख्स अपने अंगों को गिरवी रख देता है, लेकिन फैमिली इससे इनकार कर देती है। इसकी वजह से कई तरह की परेशानियाँ भी सामने आती हैं। स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय यानी कि डीजीएचएस की वेबसाइट पर उपलब्ध सरकारी आंकड़ों के मुताबिक देश में हर साल करीब 1.8 लाख लोग किडनी फेलियर के शिकार होते हैं। इसके ऑपोजिट किडनी ट्रांसप्लांट की कुल संख्या 6000 के ही करीब है। हर साल करीब 2 लाख मरीजों की मौत लिवर फेलियर या लिवर कैंसर की वजह से हो जाती है। इन आंकड़ों के मुताबिक हर साल 25,000 से 30,000 तक लिवर ट्रांसप्लांट की जरूरत होती है, लेकिन सिर्फ 1500 ही लिवर ट्रांसप्लांट हो पाते हैं। वहीं हर साल करीब 50,000 लोग हार्ट फेलियर से पीड़ित होते हैं, लेकिन साल भर में ट्रांसप्लांट की संख्या सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 ही हो पाती है। अब अगर अंगदान की बात करें तो इसमें महिलाएँ पुरुषों की तुलना में काफी आगे हैं। किडनी रोग अनुसंधान केंद्र संस्थान के डॉक्टर विवेक कुटे की तरफ से दी गई जानकारी के मुताबिक एक रिसर्च से पता चला है कि देश में पिछले 12,625 ट्रांसप्लांटेशन में से बहत्तर दशमलव पांच प्रतिशत रिसीवर मेल यानी कि पुरुष है। वहीं पिछले 20 साल के आंकड़ों पर गौर करें तो जीवित डोनर्स में महिलाओं की संख्या 75 से 80 प्रतिशत तक है, जबकि रिसीवर्स में पुरुषों की संख्या ज्यादा है। डॉक्टर पराशर कहती हैं कि ये आंकड़े बताते हैं कि आज भी भारत में महिलाओं को पुरुषों की तुलना में कम अहमियत दी जाती है। उन्हें देश भर में जागरूकता बढ़ाने और अधिकारियों, पुलिस, मेडिकल फ्रेटर्निटी और फैमिली के बीच कोऑर्डिनेशन पर जोर दिया है। इस तरह की तमाम जानकारियों में बने रहने के लिए देखते रहिए India News है। धन्यवाद।